देश का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल AIIMS अब कोरोना के Hotspot में तब्दील हो चुका है, जहां चार सौ उन्यासी कर्मचारी कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। इनमें डॉक्टर्स, नर्स, सफाई कर्मचारी और चौकीदार सभी शामिल हैं। कोरोना संक्रमित लोगों में दो फैकल्टी मेंबर्स, सत्रह रेजिडेंट डॉक्टर्स, अड़तीस नर्स, चौहत्तर सिक्योरिटी गार्ड्स, चौहत्तर सहायक, चौवन सफाई कर्मचारी, चौदह लैब कर्मी और एक सौ तिरानवे अन्य स्टाफ शामिल हैं। इनके अलावा जैन पांडे नाम के एक डॉक्टर, एक सफाई कर्मी और एक मेस में कार्यरत कर्मी की कोरोना से मौत भी हो चुकी है। हालांकि AIIMS प्रशासन का दावा है कि अब तक तीन सौ उनतीस कर्मी कोरोना से ग्रसित हुए हैं और बाकी का आंकड़ा इन्हीं कर्मियों के परिवार और नज़दीकी लोगों का है। आशंका है कि इतने बड़े पैमाने पर AIIMS में कोरोना पॉजिटिव मामले मिलने के बाद आंकड़ा और ऊपर जाने की उम्मीद है। AIIMS की एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि ज्यादातर संक्रमित लोग AIIMS कैंपस के बाहर रहते हैं। कुछ ऐसे भी लोग थे जो Hotspot से काम पर आ रहे थे। इसकी संभावना ज्यादा है कि संक्रमण इन्हीं लोगों से फैला हो। इस बीच AIIMS की नर्सें लगातार तीसरे दिन AIIMS के डायरेक्टर रणदीप गुलेरिया के चेंबर के बाहर विरोध प्रदर्शन कर रही है। प्रदर्शनकारी नर्स अपनी छह घंटे की शिफ्ट को छोटा करने की मांग कर रही है। उनका कहना है कि लगातार पी पी ई किट पहनने से उन्हें गर्मी, उल्टी जैसी दिक्कतें हो रही हैं और उनके काम के घंटे कम करने चाहिए। प्रदर्शनकारी नर्सों ने कहा है कि मांगे नहीं मानी गई तो वो पंद्रह जून से हड़ताल पर चली जाएंगी। Bureau report, Go News.